भारत और अस्टेलिया के बिच खेला गया है दूसरा ओडियाई मुकाबले में टीम इंडिया बेहतीन पर्फरमस किया और टीम इंडिया ने यह मुकाबला जीत भी लिया और इस जीत में जो सबसे बड़ा हाथ था वह था स्रेस अयर का क्योंकि स्रेस अयर ने कमाल के लेकिन इसके बाद जब अगर आप पाली बराएं तो हमारा चनल जल्दी से जल्दी सबस्क्राइब करें तो बात करें इंडिया और अस्टेलिया के बिच खेला गया दूसरा ओडियाई मुकाबला जो कि कमाल का था और टीम इंडिया ने 99 रणों से अस्टेलिया को हराती है तर्साइब खेवार को कले सबने यह सब्सक्राइब आए अनल 총 बात करें इस मुकाबले अब देटीम के और बता दी के श्रेस अयर नंबर तीन पर आपकर सतक लगाए थे और बहत्रिम बल्लेबाजी की थी और सुपमंगिल के साथ संदार पार्टनर्सीब भी की थी तो अब उसे पुछा गया कि क्या हो आगे भी नंबर तीन पर खेलना चाहेंगे जिए दोस्तों तो इसके बाद स स्थान कर देना वाला बयान दिया स्थान बिराट कोली के और बिराट कोली ने इसे कमाया है कई सालों से यहां दोस्तों कमाल का पर्फरमस क्या है बिराट कोली नंबर तीन पर बिराट कोली से बेहतर बल्लेबाज नंबर तीन पर वर्ल्ल क्रिकेट में कोई नहीं है और ऐस इस अस्थान को ले पाएंगे उनके बस के नहीं है और यही कहना था तो आपको क्या लगता है क्या नमबर 3 पर श्रेश आगे जाका खेल सकते हैं या फिर बिराड कोली बेच्टे नमबर 3 पर ODI में और बिराड कोली से कोई कि नमबर 3 नहीं चीन सकते हैं आप हमें अपना राय हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए तब तक लिए मिलते हैं आपको अगले वीडियो में करें